गणे जी को जब घर में प्रवेश दो, तो गणे जी का मुख आप की हो, महाराज, और जब गणे जी को विसरजन भी करो, तो गणे जी का मुख आप की हो, पीट नहीं, पीट नहीं, कई-कई लोगों के घरों में गणे जी की बहुत सारी फोटो हो जाती है, बहुत ध्यान दीजेगा, महाराज, कई-कई लोग गिफ्ट में गणे जी दे दे थे, शास्त्र करता है, जिसने अपने जीवन काल में, आपको पहले भी कथा में कहा था, एक आउले का ब गणेश की मूरती है, ये दो चीजे कैसी हैं, जिसको, एक कुवेर का श्टेचू भी आता है, जिसको कंदे पर पोटली रखी हुई, श्टेचू आता है, वो गंजबाबा रहे सो, क्या बोटते हैं, हम लोग कते कुवेर श्टेचू बोलते हैं, ये भी गिफ्ट में नहीं दिया जाता है, महराज, यदि गणेश की मूरती, गणेश की प्रतीमा, गणेश का फोटो हम किसी को गिफ्ट में दे देते हैं, तो हमारे घर की संपदा, उस तारीक को लिखकर रखना, उसके बाद में धीरे धीरे छिन होने लगती है, संपदा टिकती नहीं है, एक रुप जहां पूजन करते हो वहां लगा लो, जहां इस्मन करते हो वहां लगा लो, चल जाएगा, पर सारे घर में ना जाने कौन कौन सी दिशा में, और यहां तक कई लोग साल भर गणेशी रखते हैं, तो उनसे भी निवेदान है, साल भर गणेशी रखो मना नहीं है, पर गणे लाते समय गणे जी का मुख आप की ओर हो, कल सिक नियम लेना, शमी के ब्रक्ष की पत्ती, जैसे ये बेलपत्र होता है, शिव को और गणेश को बेलपत्र, शमी पत्र समर्पित होता है, आपको कथा में बंडन किया था, 33 कोटी देवताओं को भले बेलपत्र नहीं चड़ेगा, पर 33 कोटी देवताओं को शमी पत्र चड़ता है, और उसमें एक गणेश जी महराज और एक बाबा भोले ना, इन दोनों को शमी समर्पित होता है, शमी पत्र समर्पित होता है, महराज, कथा में पहले भी बंडन किया, आज फिर आपको, ये शिवलिंग है, समझ लेना बहुत अच्छे से, जो आपको करना है रिद्धि सिद्धी पाने के लिए, समपदा को बढ़ाने के लिए, ये शिवलिंग है, ठीक है, ये गोल जला धारी है, ये चरण से जल नीचे गिरता है, शंकर जी का पूरा परिवार शिवलिंग के आसपास में है शंकर जी की पाँच लड़कियां जो उपर से जल नीचे गिरा रही है जया, विशहरा, शामरीबारी, दोतली और देव ये शंकर जी की पाँच लड़कियां जिनका नाम लेकर सोने से रातरी में नीद अच्छी आती है एक-एक बून जो उपर से गिरा रही है ये शिव की पाँच बेटी जहां से जल नीचे गिरता है शिवलिंग का जो जल नीचे जाता है उसके राइट भाग में गनेजी का स्थान लेट भाग में कार्ती के का स्थान बीच में संकर जी की सबसे छोटी लड़की असुक सुन्दरी का स्थान शिव महापुरान की कथा करती है और गणेश चरीत्र पंश्रमन कर रहे है और कल से एक चतूर्थी लग रही है जिसके घर में संपदा की कमी पढ़ती हो बिमारियां ज़्यादा फेल रही हो बहुत कश्ट हो महाराज बहुत ज़्यादा दुखी हो महाराज कोई काम नहीं बन रहा बहुत तकलीफ में हो तो समी पत्र समी की पत्ती जहां गणेश जी का स्थान है वहाँ पर पाँच समी पत्र पाँच समर्पित करें और शंकर जी के उपर तीन शमी पत्र समर्पित करें बहुत ध्यान देना पाँच शमी पत्र जहां गणेजी का स्थाने शिवलिंग में वहां समर्पित करें तीन शमी पत्र शिवलिंग के उपर समर्पित करें एक शमी पत्र शंकर जी की चोखट पर लेफ्ट भाग में जाते समय आपका उल्टा हाथ जब मंदिर से निकलो तो उल्टे हाथ पर लेफ्ट भाग में शंकर जी की चोखट पर समर्पित करें एक शमी पत्र और महराज घी का दिया जहां लेफ्ट भाग में आपने शमी पत्र रखा है, मंदिर में ना दिया लगा कर, बाहार की और जहां समीपत्र रखा है, उसके ठीक साइड में एक घी का दिया लगा दीजिए केवल गनेश चतुर्थी से लेकर अनंत चतुर्दशी तक गनेश पुराण करती है, भगवान गनेश जी का मोर्द्वज का मयूर्द्वज गणेश का नाम लेकर जो ये दीप शमी पत्र चड़ा देता है उसके घर से कभी रिद्धी सिद्धी नहीं जाती बेभव प्रतिष्था नहीं जाती करकर देखना अगले साल तक आपका व्यपार कितना चलता है हमको बताना जरूर करके देखो एगला गणेश पुराण का शिव महापुराण का ये प्रसंद करिए जीवन में उतारिए चतूर्थी से लेकर रणन चतुदशी तर गणेशी का मूल इस्थान आपको गणेशी की मूर्ती पर चड़ाने का नहीं बोल रहा है क्योंकि गणेशी की आप प्रतिष्था करोगे तो वो टेमप्रेरी है दस दिन के लिए कर दिया फिल बापी द्वी सर्जन कर दिया पर जहां शंकर मंदिर में बेट गए शिवलिंग स्थापित हो गया महां ना जाने कितने समय से शंकर की अराधना हो रही है वहां गणेशी सदा विराजमान है सदा अराधना और देखो ये दस दिन में अगर आपने शमीव पत्र बिलकुल मन से समर्पित करा है न तो मेरा विश्वास कहता है शिव महापुरान का मेरे बावा विश्वनात की कृपा कहती है मेरा मन कहता है दस दिन के अंदर आप शमी चड़ाएंगे न तो कुछ ना कुछ अच्छी ख़बर जरूर मिलेगी ये पक्का है पर हमें बताना जरूर वाटसप पर हो मैंसे जरूर करना कि क्या फायदा हुआ आपको दस दिन के अंदर बोलना जरूर करकर देखिए शिविस्मरण बगवान गणेश शिविदा तीसरा क्रम गणेश जी की मूरती जब लेकर आओ तो गले में जनेवं के रूप में या कमर पर सर्प जरूर होना चाहिए गणेजी की मूर्ती में जनेओं के रूप में साप हो या कमर पर बंदा हुआ साप हो वो गणेजी संपदा देने में पीछे हटते ही नहीं गणेजी की मूर्ती में कंदे पे जनेओं के रूप में साप हो यह टेट पर कमर पर साम गंदा हो तो संपदा देने में कमी नहीं रखे अपार संपदा रखे शिव पुरान करती है चाहे सुंबार करो, मंगलवार करो, बुद्भार करो, एकादशी करो, परदोश करो तुमारी मर्जी पड़े जो वरत करो पर तुमारे चेहरे पर उस बृत में परसंदा होना चाहिए अगर चेहरे पर परसंदा नहीं है भगवान उस बृत को स्विकार नहीं करता आज हर्ताली का तीज है, कल्चतूरती है, पंचमी है आप जो भी ब्रत करो, आपके चेहरे पर एक प्रसनता का भाव होना चाहिए, कि मैं आनंद से भगवान को रिझाने के लिए यह ब्रत कर रही है, भगवान को पाने के लिए होना चाहिए भई, अगर गणे जी महराज आपके घर में आ रहे हैं, भगवान कृष्ण आपके घर बनना चाहिए एक हलदी का एक कुउकू का और स्वस्तिक बना कर जब गणेजी प्रवेश करें आपके ढहरके अंदर तब दो घीके दिये दोनों और जनलाना चाहिए रिद्धि शिध्धि के लिए तब प्रवेश्च मीरे गणेजी महाराज सीधा चरण अंदर रखकर प्रवेश करिए और गणेजी की स्थापना करिए और इस स्थापना के समय पर दो बिंदी जहां गणेजी बेठें साइड बे कोई दिवाल हो तो एक हल्दी की एक कूपू की बिंदी जरूर लगाए क्यों? जब आखरी दिन हम अनंच तूर्दशी के दिन गणेजी को जब बिदा करें तो ये रिध्धी और ये सिध्धी ये कूपू और हल्दी की बिंदी नहीं ये रिध्धी और सिध्धी है बहुए हमारे घर में रह जाए भले बेटा काम पर चले जाए क्या होता है रिध्धी सिध्धी हम साथ में गणेजी के विसर्जन कर देते हैं अगर बिंदी नहीं लगाते हैं तो रिध्धी सिध्धी गणेजी के साथ चली जाती है अगर दो बिंदी हमने दिवाल पर लगा दी तो वो रिद्धी सिद्धी घर में रह जाती है गणेजी जरूर विरसर्जन हो जाती है उसको रखो